ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, आज गुरुवार 6 अप्रैल को शाम को 6 बजे के बाद से the Super Mario Brothers movie को भारत में थिएटर में रिलीज किया गया। आज केवल मूल अंग्रेजी वर्जन रिलीज हुआ है, हिंदी डब्ड वर्जन कल 7 अप्रैल से रिलीज होगा। मैंने आज 6 अप्रैल का सेकंड शो देखा, पहले शो में जा नहीं पाया था, बिजी था, ऑब्वियसली मैंने इंग्लिश में ही देखा है, तो हिंदी डबिंग के बारे में मैं कुछ नहीं बता पाऊंगा। फिल्म मात्र 1 घंटे और 32 मिनट की है। इसके डायरेक्टर है एरन हॉवर्थ और माइकल जेलेनिक, जो इससे पहले साथ में 2018 में आई हुई Teen Titans go to the movies इस एनिमेटेड फिल्म की कहानी लिख चुके हैं साथ में, और इन दोनों में से एरन हॉवर्थ उस फिल्म के को डायरेक्टर भी थे और अभी उन्होंने साथ में मिलकर the Super Mario Brothers movie को डायरेक्ट किया है। देखिए, Mario Video Game के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता। हाँ, इतना याद है कि बचपन में कंप्यूटर पर मैंने एक दो बार शायद इसे बस खेला हुआ है, पर ज़्यादा कुछ गेम के कैरेक्टर्स के बारे में या इसकी जो पूरी Video Game सीरीज़ है उसके जो अलग अलग लेवल्स है, कुछ भी मुझे इसके बारे में नहीं पता है। मतलब <laughs> आज फिल्म देखने से पहले नहीं पता था, अभी फिल्म देखने के बाद में तो जो अलग अलग कैरेक्टर्स है, जो मूल थीम है, कहानी है, उसके बारे में पता चला है। और थोड़ा बहुत मैंने अभी Review करने से पहले पढ़ा भी, जो Mario video game video game franchise का जो विकीपीडिया पेज है वो मैंने ओपन करके देखा तो भाई इसके तो Video Game सीरीज़ के कई सारे अलग अलग वर्जन्स आ चुके हैं। दो एनिमेटेड सीरीज़ आ चुकी है, दो टेलीविजन सीरीज़ आ चुकी है, दो लाइव एक्शन फिल्में भी आ चुकी है। हालांकि मैंने पढ़ा उन्नीस सौ तिरानवे में जो लाइव एक्शन फिल्म आई थी आ, इस गेम पर आधारित, वो बहुत बहुत बड़ी डिजास्टर थी, फ्लॉप थी। और उसके बाद में फिर निंटेंडो निंटेंडो ने आ, फिर से कभी अपने इस Video Game पर फिल्म बनाने के बारे में सोचा ही नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा बड़ी कमर्शियल कमर्शियल फेल्योर थी वो मूवी। पर अभी फिर उन्होंने अपने इस Video Game पर फिल्म बनाने के जो राइट्स है वो इल्यूमिनेशन और यूनिवर्सल पिक्चर्स को दिए हैं और उन्होंने साथ में मिलकर अभी इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। मैंने अभी घर पर आने के बाद में जस्ट गूगल पर फिल्म को सर्च किया और आईएमडीबी और रॉटन टोमेटोज के मैंने रिव्यूज़ देखे। अब अमेरिका में एक दिन पहले ही फिल्म रिलीज़ हुई थी, 5 अप्रैल को ही, तो आईएमडीबी पर हज़ारों रिव्यूज़ आ चुके हैं। रॉटन टोमेटोज पर भी जो क्रिटिक्स के और ऑडियंस के दोनों रिव्यूज़ हम देख सकते हैं। जो ऑडियंस स्कोर है वो 94% का है और जो क्रिटिक्स का जो एवरेज स्कोर है वो मात्र 54% का है। तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस हम यहाँ पर देख सकते हैं। अब मेरा एक्सपीरियंस मैं बताऊं, देखिए मुझे पर्सनली इसकी कहानी क्या होने वाली है, मुझे क्या देखने को मिलने वाला है, कुछ भी नहीं पता था। अब बेसिक सिंपल सी कहानी मैं शुरुआत में बताता हूं, बाद में मेरा एक्सपीरियंस आपको मैं बताऊंगा। तो Mario और उसका भाई लुइजी, दोनों इटालियन अमेरिकन हैं, ब्रुकलिन में रहते हैं और अभी Mario ने अपनी जो जॉब है वो छोड़ दी है और अपने भाई के साथ में मिलकर प्लम्बिंग सर्विस का एक नया बिजनेस उसने शुरू किया है। एक छोटी सी <laughs> फनी ऐसी कमर्शियल भी उन्होंने बनाई हुई है। लोकल न्यूज चैनल्स पर चलते हुए देखकर वो दोनों अपने आप में ही खुश हो रहे हैं कि भाई कितना प्यारा कमर्शियल हमने बनवाया है अपने कंपनी का। और उनकी माँ इस बात से बहुत खुश है कि उनका बेटा जो कुछ भी कर रहा है यार बढ़िया है, कर रहा है। हालांकि परिवार में अन्य कोई भी इस बात से खुश नहीं है। और Mario के जो पिता है, Mario और लुइजी के, वो एक सीन में फिल्म की शुरुआत में कहते भी है Mario से कि भाई एक अच्छा खासा जॉब छोड़कर तुमने ये जो बिजनेस शुरू किया है जिसका कुछ अभी आगे आता पता भी नहीं है चलेगा या नहीं चलेगा, ऐसा कौन करता है। ऐसा मतलब अपनी चिंता वो व्यक्त करते हैं। Mario को इस बात से दुख होता है, लुइजी को ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता, घर वाले क्या सोच रहे हैं क्या नहीं, बड़ा भोला भाला ऐसा कैरेक्टर उसे दिखाया है। अब इसके बाद में ब्रुकलिन में एक पाइप फट जाता है, सब जगह पानी पानी फैल गया है, न्यूज़ चैनल्स पर ही न्यूज़ आती है। तो Mario को लगता है कि भाई इसको अगर मैं ठीक कर दूंगा तो भाई मेरी कंपनी का नाम हो जाएगा। पर तभी उसे जब वो ठीक करने के लिए जाते हैं तभी एक मिस्टीरियस पाइप के थ्रू वो एक दूसरे यूनिवर्स में पहुंच जाते हैं, एक मैजिकल किंगडम में। हालांकि इस मिस्टीरियस पाइप के थ्रू जाते हुए Mario और लुइजी दोनों अलग अलग हो जाते हैं। Mario तो एक बहुत ही सुंदर ऐसे मैजिकल मशरूम किंगडम में पहुंच जाता है और लुइजी डार्क लैंड में पहुंचता है, जहां पर एविल टर्टल किंग बॉजर उसका साम्राज्य है। और ये जो एविल टर्टल किंग है वो अलग अलग साम्राज्यों को नष्ट करके उन पर आ, अपने अंडर उन्हें ले रहा है, उन्हें अपना गुलाम बना रहा है। उस साम्राज्य के जितने भी लोग हैं उनको वो बंदी बना देता है। तो उसका नेक्स्ट टारगेट है मशरूम किंगडम और साथ में ही कॉन्ग किंगडम भी एक दिखाया है जहां पर ढेर सारे अलग अलग मंकीज हम देख सकते हैं। तो अभी ये दोनों बचे हुए हैं, कॉन्ग किंगडम और मशरूम किंगडम। तो Mario है मशरूम किंगडम में, वहाँ की जो प्रिंसेस है प्रिंसेस पीच, उसके साथ वो मिलता है ताकि वो अपने भाई के साथ मिल सके, भाई के भाई को वो बचा सके। और इसके बाद में फिर जो एविल टर्टल किंग है बॉजर, बॉजर कूपा, कूपास कहा गया है, सारे के सारे टर्टल्स हैं। और फिर वो किस प्रकार से मशरूम किंगडम पर अटैक करते हैं और प्रिंसेस पीच और Mario ये मिलकर कैसे उसका सामना करते हैं, ये बेसिक सी कहानी है। जिन्होंने गेम खेला हुआ है उन्हें इसके बारे में पता भी होगा। अब देखिए, मुझे पर्सनली फिल्म बहुत पसंद आई। शुरुआत से अंत तक मैं मेरे चेहरे पर स्माइल थी फिल्म देखते समय। और एक समय तो ऐसा आ गया था मैं थोड़ा सा सीट पर आगे होकर बैठ गया था। इस प्रकार से मैं फिल्म के साथ में जुट गया था। आगे क्या होने वाला है जानने की मेरी उत्सुकता थी। और फिल्म इतनी प्यारी है, जो उसके कलर, ब्राइट कलरफुल जो विजुअल्स है वो इतने सुंदर लगते हैं, इतने प्यारे लगते हैं। और आ, सुंदर विजुअल्स के कारण जो इवन निगेटिव कैरेक्टर्स भी है ना <laughs> वो भी बहुत क्यूट लगते हैं। वो सारे के सारे टर्टल्स, किसी भी कैरेक्टर से मैं हेट नहीं कर पाया। जो एविल टर्टल किंग है वो भी मतलब अंदर से ऐसा कुछ उससे हेट करने जैसा मुझे फील नहीं हुआ। ऑब्वियसली वो बुरा है, गलत कर रहा था, पर फिल्म इतनी सुंदर है, इतने ब्राइट कलरफुल ऐसे विजुअल्स हैं, उसमें हम पूर्ण रूप से ऐसा खो जाते हैं, बस देखते रहते हैं यार बहुत अच्छा अच्छा हो रहा है। जो चेसिंग सीक्वेंस है, कई सारे अब Mario Game है, उसकी जो अलग अलग लेवल्स पर वो कैसे आगे जाता है, उसे कैसे सुपर पावर्स मिलते हैं, यही पूरा वो बेसिक गेम भी है। तो वही थीम हमें फिल्म में कई जगहों पर देखने को मिलती है। अलग अलग जगहों पर Mario कैसे चेस कर रहा है या उसे कोई चेस कर रहा है, और इस बीच में फिर उसे अपने पावर्स को कैसे बढ़ाने के लिए सुपर पावर्स उसे कैसे मिलते हैं, अलग अलग अवतार्स उसके दिखाए हैं, उन अवतारों के जो पावर्स है वो हमें देखने को मिलते हैं। और एक जो इंद्रधनुष के ऊपर पूरी जो चेसिंग सीक्वेंस है वो बहुत बहुत ज़्यादा सुंदर थी, बहुत ज़्यादा सुंदर थी। तो ओवरऑल विजुअली दिखने में फिल्म बहुत ज़्यादा बढ़िया है। छोटे बच्चों को फिल्म सच में वो बार बार देखना चाहेंगे इस फिल्म को, इस प्रकार की फिल्म है। पर हाँ, ये बात है कि ये फिल्म कोई पुस इन बूट्स की तरह या फिर कोको की तरह इमोशनल हमें नहीं करती है, और ना ही इसमें कोई बहुत सूक्ष्म ऐसा कोई संदेश, कोई मैसेज उन्होंने दिया है, ना ही कोई बहुत बड़ी फिलॉसफी इस ये फिल्म हमें सिखाने का प्रयास करती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस फिल्म हमें मज़े देती है। बहुत फनी थी फिल्म, शुरुआत से अंत तक मेरे चेहरे पर स्माइल थी। और हर बार ऐसी कोई पुस इन बूट्स की तरह या फिर ऐसी कोई बहुत फिलोसॉफी हमें सिखाए, ऐसी फिल्म की भी आवश्यकता नहीं होती। बस कई बार बस <laughs> मज़े के लिए हम फिल्म देखना चाहते हैं, और ये बिल्कुल वैसी ही फिल्म है, ये किसी को भी निराश नहीं करेगी। हाँ, अब क्रिटिक्स ने जो इसको निगेटिव रिव्यूज़ दिए हैं, जो उनका एवरेज स्कोर है वो 54% का है। पता नहीं उन्होंने क्या सोचकर इतने कम रेटिंग दी है, पर फिल्म कहीं पर भी हमें डिसअपॉइंट नहीं करती। और शायद ज़्यादातर क्रिटिक्स को ये फिल्म जो पसंद नहीं आई है, उसके पीछे एक कारण ये भी हो सकता है कि फिल्म में प्रिंसेस पीच को Mario बचा रहा है, Mario को बचाते हुए दिखाया है, एक लड़की को पुरुष बचा रहा है। <laughs> तो ये शायद जो लिबरल थॉट के क्रिटिक्स है उनको रिग्रेसिव लगी होगी शायद ये बात, पता नहीं क्या कारण है उनको फिल्म क्यों पसंद नहीं आई, पर मज़ेदार थी, बढ़िया थी फिल्म। आप बिल्कुल इसे देख सकते हैं, विशेषतः बच्चों को ये फिल्म बहुत पसंद आएगी। मैं the Super Mario Brothers movie को दूंगा 8 out of 10 stars. Parental guidance की कोई आवश्यकता नहीं है, आप बिल्कुल अपने पूरे परिवार के साथ में फिल्म को देख सकते हैं। और जब आप इस फिल्म को देखेंगे तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, अनुभव कैसा रहा, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना, और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।